उत्तराध्ययन सूत्र में प्रभु ने फरमाया है कि जन्म दुखम जरा दुखम रोगानि मरणानि अहो दुखो संसारो जथ की संति जंतवो। अर्थात इस संसार में किसी को जन्म का दुख है तो किसी को जरा का, किसी को मृत्यु का दुख है तो किसी को भय का। इन शॉर्ट ये संसार दुखों की खान है और इस दुख में, इस भोग में संसार को छोड़ इस योग में, संसार में, इस योग में दुनिया में प्रवेश करने जा रही हैं। कौन जा रहे हैं? आप लोग? कौन जा रहा है? कल्याणी बहन। आप लोग की बात आई है तो मैं एक बात कहना चाहूँगी। मेरी भी दीक्षा अभी हुई है, महीना भर हुई है, तो आप सभी लोगों का है ना मुमुक्षु से एक पैटर्न क्वेश्चन होता है कि आपको संयम के भाव कैसे आए? होता है ना, आपको संयम के भाव कैसे आए? क्या आपको घर की याद नहीं आती? तो आज एक क्वेश्चन मैं भी आप लोगों से करना चाहती हूँ, आप लोग आंसर दीजिएगा। क्या आपको संसार में रहने के भाव कैसे हुए? क्या आपको उस परमात्मा की याद नहीं आती? Can you answer me? आपको संसार में रहने के भाव कैसे हुए? अरे संसारिक परिवारजनों से क्या राग करना, राग करना ये तो उस वितराग से करो, और उस वितराग से राग करके आज वैरागी से विरागी बनने प्रभु के इस पावन प्रवज्ञा पंथ पर जो प्रयाण करने जा रहे हैं, ऐसे है कल्याणी दीदी। मैं कल्याणी दीदी करूँ कहूँगी क्योंकि पहले हम बहुत बार मिले हैं तो मैं उनसे छोटी थी तो मैं उनको दीदी बोलती हूँ, तो आज भी कल्याणी दीदी ही बोलूँगी। पर प्रभु के इस पावन प्रवज्ञा पंथ पर प्रयाण कर रहे हैं कौन? आप सब बोलेंगे तो अच्छा लगेगा। कौन कर रहे हैं? आवाज़ नहीं आई। नाश्ता नहीं किया? क्या है ना, थोड़े आवाज़ निकालिए। कौन करने जा रहे हैं प्रभु प्रभु के इस प्रवज्ञा पंथ पर प्रयाण? कल्याणी दीदी, जो ये जान चुके हैं कि सुख भोग में नहीं, सुख मात्र त्याग में है। इस संसार में भोग सुख तो सुलभ है, भोग सुख कहीं भी मिल जाता है, पर आध्यात्मिक सुख को प्राप्त करना अति दुष्कर है। इसलिए कहा भी, किसी ने कहा भी है, बहुत सुंदर बात कही है कि भोग सुख तो सुलभ है पशु को भी यहाँ, भोग सुख तो सुलभ है पशुओं को भी यहाँ, पर जन्म लेकर अजन्मा बनने जो जिया, पर जन्म लेकर अजन्मा बनने जो जिया, जन्म उसी ने अपना सफल किया, जन्म उसी ने अपना सफल किया। और कल्याणी दीदी आने वाले दो ही दिन बाकी है, तो आने वाले दो ही दिनों बाद अपने अज इस जन्म में इस मानव देह से अजन्मा बनने की यात्रा शुरू करने जा रही है। उन्होंने तो सत्य का मार्ग चयन कर लिया है, अब आप लोगों को भी ज़रूरत है राइट वे चूज़ करने की।
आप लोगों को ये समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि सुख सिर्फ स्पिरिचुअलिटी में है, सुख भोग में नहीं है। आप लोग सोचिए, अगर सुख भोग में होता, सोचिएगा, ज़रूर सोचिएगा, इस बात पर चिंतन कीजिएगा कि सुख अगर भोग में होता तो हम लोग आपकी तरह आज भाटे पर बैठे होते, इस पाटे पर नहीं बैठे होते। हम लोग भी आप लोगों की तरह भाटे पर बैठे होते। वो तो वड़गांव शरीफ वालों का दिल बड़ा है तो आपके लिए कुर्सियाँ लगा दी है। आप लो, आप लोगों की तरह हम भी भाटे पर बैठे होते, पाटे पर नहीं बैठे होते। सोचिएगा कि अगर सुख अगर भोग में होता तो क्यों कल्याणी दीदी इतने एजुकेटेड होने के बाद भी इस धवल वेश को, इस संयम परिधान को धारण करते। थिंक अबाउट इट. सुख भोग में नहीं है, सुख मात्र त्याग में है, सुख मात्र योग में है, सुख सिर्फ संयम में है। आप लोगों की प्रॉब्लम क्या पता आप लोगों को? मैं बताती हूँ। आप लोगों की प्रॉब्लम यह है कि आप ऐसे समारोह में आते हैं, आप भव्य दीक्षा के समारोह में आते हैं ना, तो आप नारे तो बहुत लगाते हैं कि संसार खारो जहर छे संयम में लीला। बोलिए मेरे साथ, संसार खारो जहर छे संयम में लीला लहर छे। सच में लगता है संसार खारा जहर है? लगता है, आवाज निकालिए, बोलिए, लगता है संसार खारा जहर है? लगता है संसार में जहर है? लगता है तो पाटा खाली आ जाइए आज। दो दिन बाद आप सबकी भी रिक्शा साथ में ही कर देते हैं। हम सबको लगता बहुत है कि संसार खारा जहर है, पर हम प्रैक्टिकली उसे कर नहीं पाते हैं। हम सबकी प्रॉब्लम यह है कि हमने मन में ये धारणा बना ली है कि संयम का मार्ग कठिन है, और कोई चीज़ हमारे लिए तभी कठिन होती है जब हम उसे कठिन मानते हैं। परीक्षा भी दो प्रकार के होते हैं। संयम जीवन में परीक्षा होते हैं, वो भी दो तरह के होते हैं। एक हमारे कर्मों का बंधन कराता है और एक हमें कर्म के बंधनों से मुक्त कराता है। अगर हम परीक्षा को दुख मान के चलते हैं तो वो हमारे कर्म बंधन का कारण बन जाते हैं, और अगर उसी जगह परीक्षा को हम आनंद के साथ सहन करते हैं तो वही परीक्षा हमारे मुक्ति का मार्ग प्रशस्त करने का कारण बन जाते हैं। संयम का मार्ग सुख का मार्ग जरूर है, पर यह साता का मार्ग नहीं है। ये बात जरूर ध्यान रखना कि संयम का मार्ग सिर्फ सुख का मार्ग है, साता का मार्ग नहीं है। इस संयम जीवन में वही आ सकते हैं जिनका मन दुख और सुख दोनों में संभाव रहता है, जिनके मन में दुख आने पर भी और सुख आने पर भी दोनों में बैलेंस बना रहता है कि आई एक्सेप्ट। संयम अर्थात आई एक्सेप्ट, अर्थात संयम अर्थात आई एक्सेप्ट और संसार अर्थात I expect. I accept, I expect अर्थात अपेक्षा, मेरी हर एक अपेक्षा पूर्ण हो, मेरी हर एक अपेक्षा पूर्ण हो जाए, मुझे ये मिल जाए, मुझे वो मिल जाए, मुझे ये मिल जाए, मुझे वो मिल जाए, और वो मिलते मिलते कब हमें मृत्यु मिल जाती है इसका हमें खबर भी नहीं पड़ती।
और संयम अर्थात आई एक्सेप्ट, प्रतिकार बिना स्वीकार करने की जहाँ भावना जागृत होती है वो होता है संयम। और उसी संयम मार्ग पर आगे बढ़ने जा रहे हैं कल्याणी जी। तो मैं आपके लिए यही मंगल भावना चा-, करना चाहूँगी कि आप अपने मन में आनाय मामगम धम्मम, जो प्रभु ने फरमाया है कि आनाय मामगम धम्मम कि आज्ञा धर्म में ही, आज्ञा ही धर्म है, तो आप उस आज्ञा धर्म को अपने अंतर में स्वीकार कर कर आगे बढ़ेंगे तो आपका मु-, मुक्ति का मार्ग ज़रूर प्रशस्त होगा। और मैं अपने संपूर्ण गुरुणी राम शिष्या परिवार की ओर से परम पूज्य आगमाचार्य मंजूश्री जी मासा के समस्त साध्वी परिवार को बहुत बहुत बधाइयाँ प्रेषित कर, करती हूँ कि आपके साध्वी परिवार में बढ़ोतरी हो रही है। और कल्याणी दीदी को भी बहुत बहुत बधाइयाँ देना चाहूँगी। और अंत में चार पंक्तियाँ गाकर अपने वक्तव्य को, समय नहीं है, ठीक है, तो पर बस आप मेरी बधाइयाँ ज़रूर स्वीकार करें। और आपके लिए यही मंगल भावना है कि आप अपने लक्ष्य को निर्विघ्न रूप से प-, प्राप्त करें और आपका संयम मार्ग निर्विघ्न बने, इसी भावना के साथ ओम शांति।
हर्ष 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 हर्ष।